नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। Patna की सड़कों पर अगर आप यह सोचकर गाड़ी चला रहे हैं कि आपको कोई नहीं देख रहा है तो यह आपकी सबसे बड़ी भूल होगी, क्योंकि सड़क की हर गतिविधियों को तीसरी आंख से देखा जा रहा है। ऐसे में अगर आप सड़क में किसी तरह की गलत गतिविधि को करते हैं तो आपको इसका जुर्माना देना होगा। ऐसे में अब Patna में नियंत्रण कक्ष के जरिए शहर की यातायात व्यवस्था को नियंत्रित किया जा रहा है, उसे मजबूत किया जा रहा है। इसके साथ साथ अतिक्रमण को लेकर भी अनियमितता बढ़ती जाएगी। साथ ही साथ अगर कोई भी व्यक्ति ट्रैफिक नियम को तोड़ता है तो उसकी फोटो के साथ चालान भी उसके घर तक पहुंच जाएगा। इसलिए अब कहा जा रहा है कि अगर आपको सड़क पर पुलिस नहीं दिखती है तो आपको यह नहीं समझना है कि सड़क पर हमें कोई नहीं देख रहा। दरअसल आप इस दौरान भी किसी न किसी की नज़र में ज़रूर होते हैं। ऐसे में आप सड़क पर बाइक चला रहे हैं तो या फिर कार चला रहे हैं तो यातायात नियमों का ज़रूर पालन करें, नहीं तो आपकी तस्वीर के साथ आपके घर पर चालान पहुंच जाएगा। इसलिए सड़क पर निकलें तो सावधान रहें। पिछले दिनों Patna के जिलाधिकारी कुमार रवि ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि एकीकृत कमान और नियंत्रण कक्ष द्वारा यातायात नियंत्रण, लाल बत्ती उल्लंघन का पता लगाने और गति उल्लंघन जैसी उन्नयन प्रणालियों के कामकाज का नियंत्रण एवं प्रणाली की जाएगी। इस दौरान उन्होंने यह भी कहा कि यह केंद्र शहर में सुरक्षा, रक्षा और बेहतर सार्वजनिक सेवाएं प्रदान करेगा। इससे पुलिस को कानून व्यवस्था बनाए रखने में मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि आईसीसी भवन में भी जिला नियंत्रण कक्ष एवं पीआईआर को शिफ्ट करने की योजना पर काम किया जा रहा है। पूरे बिहार में इन दिनों मद्य निषेध कानून को कड़ाई से पालन कराने को लेकर कार्य किया जा रहा है। साथ ही साथ शराब तस्करों को पकड़ने की योजना पर भी काम किया जा रहा है। इन तस्करों को पकड़ने के लिए उत्पाद विभाग द्वारा Patna पुलिस की तरफ से मदद ली जा रही है ताकि इन शराब माफियाओं को पकड़ा जा सके। ऐसे में इन कानून को कड़ाई से पालन कराने को लेकर Patna पुलिस के जवानों को चौकसी के लिए नई मोटरसाइकिल दी गई है। इसके तहत उत्पाद विभाग ने Patna पुलिस को 20 मोटरसाइकिल दी है, जिससे कि शराब तस्करों को पकड़ा जा सके। बता दें कि आने वाले कुछ दिनों में होली का त्यौहार है। ऐसे में प्रदेश में शराबबंदी कानून को प्रभावी बनाने के लिए Patna पुलिस को जिम्मेवारी दी गई है। बता दें कि Patna पुलिस को पूरे जिले में शराबबंदी कानून का पालन करने को लेकर जिम्मेवारी दी गई है। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि अगर आप सड़क पर वाहन लेकर निकले हैं और आपको लग रहा है कि कोई पुलिस वाला नहीं देख रहा है तो आप गलती में हैं। आप इस दौरान जो है लाल सिग्नल को तोड़ते हैं हुए आगे बढ़ते हैं या फिर जेब्रा क्रॉसिंग को पार कर जाते हैं तो आपको कोई कुछ नहीं कहेगा। यह आपकी भूल होगी, क्योंकि अब Patna पुलिस आधुनिक तरीके से आपके ऊपर नज़र बनाए हुए है ताकि आपकी गतिविधियों को पकड़ सके, उस पर नज़र बनाए रखे। इसीलिए आप सड़कों पर निकले तो अतिक्रमण से बचें और सड़क नियमों का पालन जरूर करें। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।